नमस्कार स्वागत है आप सभी कवी के निउस पर मैं हूँ आपके साथ मेगना सुष्टेवा यूपी के पुर्व सीम कल्यान सिंग के निधन के बाद से राजिते गलियारों में शोक की लहर है आम जहनता को विजवात का एहसास है कि उन्होंने कल्यान सिंग के जाने से क्या हो दिया है हालकि उनकी निधन के बाद अंदिम संसकार की तैयारों के बीच एक बड़ी जानकारी सामने आ रही है अलिगर्ण में धनिपूर में मिनी हवाई अड़े का नाम पूर्व मुख्यमत्री कल्यान सिंग के नाम पर होगा यहां सोशल मीडिया पर इसकी मांग तेजी के साथ उच रही है और इस मांग को पूरा अब सी एम योगी करेंगे ओतर प्रदेश की सरकार अगली क्याविने की बैठक में इस पर चर्चा कर सकती है आपको बता दे अलिगर्ण जिला मुख्याले से 13 किलोमेटर की दूरी पर धनिपूर है यहां पर मिनी एरपोर्ट बना हुआ है रविवार को पूर्व मुख्यमत्री कल्यान सिंग का पार्थिव शरीड चार्टर प्लेन से इसी हवाई अड़े पर लाया गया यहां से सडक मार्ग होते हुए अलिगर्ण के अहलिया बाई होलकर स्पोर्ट स्टेडियम में पहुँचा कल्यान सिंग के योगदान से हर कोई वाकिफ है इसलिए जाहिर से बात है कि सरकार भी चाहती है कुछ प्रमुक्स्थानों का नाम कल्यान सिंग के नाम पर रखा जाए ऐसे में उमीद है कि सरकार इस पर जल्द फैसला भी ले सकती है पार्टी से जुड़े हुए कुछ वरिष्ट सूत्रों ने ये जानकारी भी दी कि उतरप्रदेश सरकार की अगली क्याबिनेट की बैटक में इस मुद्धे पर चर्चा करके प्रस्ताव पास हो सकता है लोगों की ये भी मांगे कि अलिगर रामघाट रोड का नाम बाबुजी कल्यान सिंग के नाम पर किया जाए क्योंकि इसी मार्ग परूंका पैतरगाम मरॉली पड़ता है आलिगर के वरिष भाचपा नेता ठाकुर जैवीर सिंग ने भी यही मांग दोहराते हुए कहा कि वो इसके लिए मुख्यमत्री योगी से मांग करेंगे बतादे कि कल्यान सिंग के रिजन पर प्रदेश सरकार ने तीन दिन के राज के शोक का एलांग किया है सोमवार को सारवजिनिक अवकारिश का भी मुख्यमत्री योगी ने एलांग किया यानि कि प्रदेश के सारे सरकारी कार्याले स्कूल कॉले चार्च बंद रहेंगे भाचपा के जिला मुख्याले उपर श्रधाजली सभाएं आयजवित की जाएंगे फिलार के लिए इस खबर में इतना ही तमाम खबरों के लिए आप देखते हैं ये वीके न्यूस नवस्कार